हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपने हमारे पिछले लेक्चर में देखा होगा, हमने Botany सेकेंड ईयर का पेपर फर्स्ट का यूनिट फोर्थ हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग पढ़ेंगे unit first, paper first and unit first पढ़ेंगे Botany का। और अब हम लोग इसमें देखेंगे कि पेपर फर्स्ट का नाम क्या है और फर्स्ट यूनिट में क्या-क्या हमें पढ़ना है। तो चलिए देख लेते हैं। Diversity of angiosperm, systematics, development and reproduction, ये पेपर का नाम है। और इसके अंदर क्या-क्या पढ़ना है, इसमें चार यूनिट्स हैं, जिसमें से हमने चार यूनिट नंबर फोर्थ पढ़ लिया था। अब यूनिट फर्स्ट पढ़ेंगे, उस यूनिट का नाम है सिस्टमैटिक्स और उसमें कौन-कौन से टॉपिक हमें कवर करने हैं वो हम देख लेते हैं। तो टॉपिक का नाम है principle of classification, nomenclature, comparative study of different classification system. Classification system पढ़ना है कौन-कौन सा, लीनियस, बेंथम एंड हुकर का, एंगलर एंड प्रैंटल का, हचिनसन का एंड क्रॉनक्विस्ट का हमें क्लासिफिकेशन सिस्टम पढ़ना है। उसके बाद हमें पढ़ना है herbarium techniques and important botanical garden. और आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Herbarium Techniques के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Herbarium Techniques। हेडिंग डालेंगे Herbarium Techniques और उसमें लिखना है collection of, of dried, pressed and mounted plant और its part on a herbarium sheet which are identified and classified according to a definite system of classification is known as herbarium. The size of herbarium sheet is about 41.25 into 28.75 centimeter square. तो इसमें ये बताया जा रहा है कि Herbarium Techniques होता क्या है। तो सबसे पहले ये जानते हैं Herbarium Techniques ऐसी टेक्निक्स है जिसमें कोई भी प्लांट या प्लांट का कोई पार्ट हमें लेना होता है और उस पार्ट को हम लोग ड्राई कर लेते हैं, उसको सुखा लेते हैं प्रेस करके या किसी चीज़ के नीचे दबाकर, और उसे हम हर्बेरियम शीट पर चिपकाते हैं। माउंटेड मीन्स होता है चिपकाना, और उसे हम हर्बेरियम शीट पर चिपकाते हैं। ये प्लांट्स कैसे हो सकते हैं? Which are identified and classified according to a definite system of classification. एक निश्चित सिस्टम के द्वारा ये क्लासिफाइड हुए होते हैं और आइडेंटिफाइड भी होते हैं ये प्लांट्स जो हम लोग चिपकाते हैं। जैसे अभी मान लीजिए हमें गेंदे का प्लांट चिपकाना है तो हमें उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। टेजिटस इरेक्टस इसका साइंटिफिक नेम है, उसका कॉमन नेम लिखना रहता है। तो पॉइंट ये है कि Herbarium Techniques क्या होती है, जो हमने अभी पढ़ ली। उसके बाद ये पेपर में आता भी है, B.SC सेकेंड ईयर के पेपर में पूछा जाता है कि भारतीय हर्बेरियम के बारे में नोट्स लिखिए या write short note on Indian herbarium. अगर ये आप लोगों को बड़ा लग रहा हो, यहाँ से which are से लेके which are identify and classified according to a definite system of classification, अगर ये आपको बड़ा लग रहा हो तो आप इतना लिख सकते हैं कि collection of dried, pressed and mounted plant and its part on a herbarium sheet is known as herbarium. बस इतना ही लिख सकते हैं। अब उसके बाद अब हम लोगों को पढ़ना है कि ये हर्बेरियम का प्रिपरेशन, Herbarium Techniques जो है उसका प्रिपरेशन कैसा हो, कैसे होता है, यानी हर्बेरियम जो हम लोग बनाते हैं वो कैसे बनाते हैं, क्या-क्या उसमें स्टेप्स आते हैं, तो उसके बारे में अब हम लोग जानेंगे। उसके बाद हेडिंग डालेंगे techniques of preparation of herbarium, herbarium के प्रिपरेशन की टेक्निक्स। तो उसमें लिखेंगे the preparation of herbarium is done by following step. ये फॉलोइंग स्टेप में कंप्लीट होती है। Collection, pressing, drying, mounting, identification and labelling. इसका मतलब ये है कि जो हर्बेरियम है वो कौन-कौन से चरणों से होकर कंप्लीट होती है। तो सबसे पहले हम प्लांट को कलेक्ट करेंगे, फिर उसको प्रेस करेंगे या किसी चीज़ से उसको दबा के रखेंगे जिससे वो प्रेस्ड हो जाए, फिर उसको सुखाएँगे और उसे फिर हर्बेरियम शीट पे माउंट करेंगे यानी चिपका देंगे, पेस्ट करेंगे। फिर आइडेंटिफिकेशन एंड लेबलिंग, आइडेंटिफिकेशन यानी उस प्लांट्स का की पहचान करेंगे, वो प्लांट्स क्या है, उसका नाम क्या है। और लेबलिंग का मतलब होता है कि उस प्लांट्स का नामांकन करना। जैसे कहते नहीं है, कभी आता है पेपर में लेबल्ड डायग्राम यानी नामांकित चित्र बनाना है, ऐसे रहता है। तो वही लेबलिंग वही है कि उसका नाम भी लिखना रहता है। उसके बाद अब हम लोग एक एक के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे कलेक्शन। तो हेडिंग डालेंगे कलेक्शन, उसमें लिखेंगे this is the first step and important step of preparation of herbarium for collection of plant. For the collection of plant following things are required.
Knife, scissor, blade, thread, polythene, pen, notebook, container, F A A, formalin, acetic acid. इसमें ये कहा जा रहा है कि सबसे पहला स्टेप था कलेक्शन, यानी प्लांट को हम लोग कलेक्ट करेंगे। तो कलेक्शन में इसमें ये कहा जा रहा है कि ये पहला स्टेप है हर्बेरियम के प्रिपरेशन का, प्रिपरेशन ऑफ हर्बेरियम, हर्बेरियम के प्रिपरेशन का ये पहला स्टेप है। For collection of plant, plant के कलेक्शन के लिए हर्बेरियम का, हर्बेरियम के प्रिपरेशन का ये पहला स्टेप है। और कलेक्शन करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, नाइफ, सीजर, ब्लेड, यानी हमें चाकू की ज़रूरत होती है, कैंची की, ब्लेड की, एक धागे की, पॉलीथीन की ज़रूरत होती है, पेन और नोट्स, नोटबुक की ज़रूरत होती है जिसमें हम लोग नोट करते हैं, कंटेनर, टिन का कोई कंटेनर होना चाहिए, और formalin, acetic acid. During collection following point should be noted. Collection जो आपने हेडिंग डाली है उसमें कंटिन्यू करना है और उसमें लिखना है कि कलेक्शन करने के दौरान, प्लांट का कलेक्शन करने के दौरान हमें कुछ पॉइंट्स को नोट करना चाहिए, ध्यान में रखना चाहिए वो पॉइंट्स कौन से हैं। पहला पॉइंट है, in the case of herbaceous plant, entire plant along with flower, fruit and seed should be collected. इसमें ये कहा जा रहा है कि हर्बेरियस प्लांट्स जो होते हैं उनके केस में हमें इंटायर प्लांट को कलेक्ट किया करना चाहिए। जो छोटे प्लांट्स होते हैं, हर्बेरियस होते हैं, मीन्स जो जैसे आप लोग कलेक्ट करें पालक या ऐसे कोई साग वाले पौधे, तो उसमें हम लोग पूरे प्लांट्स को लेते हैं जिसमें फ्लावर भी हो, फ्रूट भी हो और जड़ भी हो, सभी प्लांट्स को हम लोग कलेक्ट करते हैं, शुड बी कलेक्टेड। और फिर दूसरा पॉइंट है, in the case of tree and shrubs a twig of 25 centimetre long is sufficient for collection. इसमें कहा जा रहा है कि ट्री के केसेस में या श्रब्स यानी झाड़ियों के केसेस में हम लोगों को एक ट्विग, ट्विग मतलब कह सकते हैं एक टहनी, एक टहनी ही सफिशियंट होती है, वो टहनी होनी चाहिए 25 सेंटीमीटर लॉन्ग। तो यही इसका कुछ पॉइंट था, दो पॉइंट था। आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे दूसरा जो है कलेक्शन के बाद हमें क्या करना चाहिए।
कलेक्शन के बाद जब हमने प्लांट को कलेक्ट कर लिया, अब उसके बाद हम लोग प्लांट को प्रेस्ड करेंगे किसी चीज़ के नीचे। तो दूसरी हेडिंग है प्रेसिंग, उसमें लिखना है after collection the plant specimen should be kept between blotting paper and plant become pressed. The large plant should be bent in V N W shape at the time of pressing. इसमें ये कहा जा रहा है कि जब हम लोग कलेक्शन कर लेते हैं, आफ्टर कलेक्शन यानी कलेक्शन के बाद, प्लांट स्पेसिमेन के कलेक्शन के बाद हम लोगों को शुड बी यानी रखना चाहिए, शुड बी केप्ट यानी रखना चाहिए बिटवीन ब्लोटिंग पेपर। हमें प्लांट्स स्पेसिमेन को बेलोटिंग पेपर के बीच में रखना चाहिए, यानी कोई आपके पास कोई रद्दी पेपर हो, उस पेपर बेलोटिंग पेपर यानी कोई रद्दी पेपर हो, ऐसे नहीं कि कोई एकदम अच्छे से पेपर हो आप उसके नीचे प्लांट्स को रख दें तो पेपर भी आपका ख़राब हो जाएगा, इसलिए बेलोटिंग पेपर का यूज़ करना चाहिए। और उसके बीच में आपको प्लांट्स को रख देना है और उसके बाद plant become pressed, plant pressed हो जाएगा। फिर उसके बाद कहा जा रहा है कि जो लंबे प्लांट्स हों उसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि हमें उस प्लांट को वी शेप, एन शेप या डब्लू शेप में उसे करके फिर उसके बाद प्रेसिंग करनी चाहिए उसकी।
इसमें एक वर्ड आया होगा बेंट। बेंट मीन्स होता है मोड़ना। किसी प्लांट को यू, एन या डब्ल्यू शेप में मोड़ देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग क्या करते हैं, ड्राइंग करते हैं। उस प्लांट को हम लोग सुखाते हैं। तो इसमें लिखना है after pressing the plant specimen are kept in sunlight for drying up up to six to seven days. उसके बाद क्या करते हैं कि हम लोग छः से सात दिन तक सनलाइट में उस प्लांट को रख देते हैं और उसे सुखाते हैं। केप्ट मीन्स रखना होता है। प्रेसिंग करने के बाद उस प्लांट को छः से सात दिन तक सनलाइट में रख देते हैं और उसे सुखाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो हम लोग करते हैं माउंटेड आता है, यानी उसे हम लोग हर्बेरियम शीट पर चिपकाते हैं। तो चलिए उसको भी देख लेते हैं, क्योंकि पेपर में आना है तो लिखना तो सब है।
उसके बाद अब हम लोग लिखेंगे माउंटिंग। माउंटिंग में लिखना है after drying the plant specimen are mounted on herbarium sheet with the help of gum. इसमें ये कहा जा रहा है कि ड्राई होने के बाद प्लांट स्पेसिमेन को हम लोग हर्बेरियम शीट पर माउंटेड कर देते हैं या चिपका देते हैं गम की हेल्प से, with the help of gum या गोंद की मदद से। उसके बाद पांचवा है आइडेंटिफिकेशन एंड लेबलिंग, उसकी पहचान करेंगे और उसका नाम लिखेंगे, नामांकन करेंगे। इसमें लिखना है in the in the last step of herbarium preparation, इसमें लास्ट सही से नहीं लिखना लिखा है लेकिन आपको लिखना है last. In the last step of herbarium preparation identification and labelling of plant has been done on right hand lower corner of herbarium sheet which include of following information. इसमें ये कहा जा रहा है कि ये लास्ट स्टेप है हर्बेरियम के प्रिपरेशन का। इसमें प्लांट का आइडेंटिफिकेशन किया जाता है और प्लांट्स का के पार्ट्स का उसका नाम लिखा जाता है और जो उसका आइडेंटिफिकेशन और जो नाम लिखा जाता है वो जो पेज रहता है पेज के राइट हैंड साइड में कोने में लोअर कॉर्नर पे लिखा जाता है और उसमें क्या-क्या हमें लिखना रहता है ये हम देख देखते हैं। तो इसमें लिखा है क्या-क्या लिखा है इसमें, जो कोने में हम लोग राइट हैंड साइड में पेज के एकदम कॉर्नर पे कोने में लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, उसमें लिखते हैं उसका, उस प्लांट का बॉटनिकल नेम लिखते हैं, वर्निकुलर नेम जो हम लोग उसे बुलाते हैं या कॉमनली नेम उसका लिखते हैं, फैमिली लिखते हैं उसकी, और डेट ऑफ कलेक्शन, जिस दिन उस प्लांट को कलेक्ट किया गया था उसका डे, उसकी डेट लिखते हैं और उसका स्पेशल, उस प्लांट का स्पेशल फीचर लिखते हैं, इकोनॉमिक यूजेस लिखते हैं, इसमें यूजेस रहेगा U S E S uses, इसमें यूजेक लिखा है लेकिन रहेगा इकोनॉमिक यूजेज या इकोनॉमिकल यूजेज जो भी आप लिखना चाहें। फिर है लोकेलिटी, वो किस जगह पे पाया जाता है, नेम ऑफ कलेक्टर यानी जिसने उसे कलेक्ट किया है, आपने किया है या किसी ने किया है तो वहाँ अपना नाम लिखना है। तो देखिए आपने जो पढ़ा वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और अगर आप लोगों को विश्वास नहीं हो तो देख लीजिए इसमें ये अनसॉल्व है और इसमें पाँच नंबर में क्वेश्चन आया हुआ है, write short note on Indian herbaria. Indian herbaria पर आपको शॉर्ट नोट लिखना है। तो जो अभी आपने लिखा उसका नोट्स बनाया होगा और सिर्फ उसी नोट्स को आप लोग याद करके लिख देंगे ना, आपको पाँच नंबर कंफर्म में मिल जाएगा। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। And thank you so much for watching my video. And next video जल्दी अपलोड करी जाएगी।